नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन, आप देख रहे हैं Sachin Ka Kitchen और ये काबली चना की रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, इस बात की गारंटी है। तो यहाँ पे हमने उबला हुआ काबली चना लिया है। तीन सीटी आने के बाद हमने इस काबली चने को अच्छी तरीके से सुखा लिया है और ये काबली चना आपको इस तरीके से ले लेना है एक कप। तो इसके लिए दोस्तों हमें एक मसाला तैयार करना है, जिसके लिए आधा छोटा चम्मच कश्मीरी मिर्च का पाउडर हमें लेना है, एक चौथाई चम्मच हमें लेना है लाल मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच हमें लेना है काला नमक। ये घर का बनाया हुआ काला नमक है, जीरा वाला। और इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे हमें चाहिए होगा एक छोटी चम्मच यानी कि एक चौथाई चम्मच चाट मसाला का पाउडर। सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है और ये हमारा मसाला बन के बिल्कुल तैयार है। अब दोस्तों यहाँ पे जो एक कप हमारे पास उबला हुआ काबली चना था, इसे हम इस तरीके से टॉवल पे बिछा देंगे। सारे को अच्छी तरीके से बिछा लीजिए और कुछ छिलके वगैरह या कुछ खराबी इसमें हो तो उसे ज़रूर से हटा लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे नैपकिन से हम इसे थोड़ा सा पोंछ लेंगे क्योंकि इसमें पानी हो सकता है, तो इसे हम अच्छी तरीके से ऐसे पोंछ लेंगे। अब इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है कि एक कढ़ाई में हमें अच्छी क्वांटिटी में तेल ले लेना है और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे गर्म करना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे दोस्तों इसे अच्छी तरीके से हमें पकाना है जब तक कि ये ऊपर ना आ जाए और इसका रंग जो है बढ़िया भूरा या सुनहरा ना हो जाए। तो इसे हमने अच्छी तरीके से बीच-बीच में चलाते रहना है और इसके साथ ही हमें इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाना है। आपको हो सकता है कि इसके लिए तीन से पाँच मिनट तक लग सकते हैं। करीब करीब मान के चलिए कि चार मिनट तो बहुत ही आसानी से आपको लग जाएंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। तो आप देख रहे हैं दोस्तों मैं बीच-बीच में इसे चला भी रहा हूँ और बहुत ढेर सारे इसमें बबल्स बन रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों इसका रंग जो है वो सुनहरा हो चुका है। अब हमें क्या करना है कि करीबन तीन मिनट हो जाने के बाद एक बार हमें इसे चेक करना है। तो थोड़े से काबली चने मैं इस तरीके से निकाल लूँगा और उसके बाद मैं इसे चेक करूँगा। तो ये देखिए दोस्तों ये काबली चना मैंने हाथ से इस तरीके से दबाया, ये मैशी हो रहे हैं लेकिन बढ़िया क्रंची नहीं है, तो हम इसे और पकाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इसे दो मिनट और पकाने वाला हूँ मीडियम टू हाई फ्लेम पे। और इसके बाद ये देखिए बढ़िया से ये सारे के सारे काबली चने ऊपर आ गए हैं। अब मैं इसे दोबारा से चेक कर लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों बढ़िया से ये क्रंची हो चुके हैं। एक बार फिर से देखिए ये बढ़िया से क्रंची हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसे तेल से बाहर निकालना है। तो यहाँ पे एक छन्नी में मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसे निकाल लूँगा और सारा का सारा तेल कढ़ाई में वापस चला जाएगा। तो इस तरीके से हमें इस काबली चने को निकाल लेना है। और ये जो छन्नी है ना दोस्तों, इसी में हम दो मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे जिससे कि बढ़िया से हवा लगे और ये थोड़े से ठंडे हो जाएं। उसके बाद एक बाउल में हम ट्रांसफ़र करेंगे। आप इसकी आवाज़ सुनिए कितने बढ़िया खस्ता हो गए हैं ये।
अब बस दोस्तों हमें क्या करना है कि इसमें जो हमने मसाला बनाया था फटाफट से इसमें डाल देना है और अच्छी तरीके से मिला देना है। बहुत ही बढ़िया और खस्ता काबली चना की ये नमकीन बनके बिल्कुल तैयार है दोस्तों। टी टाइम के लिए एक परफेक्ट ऑप्शन है। तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Thank you so much.